भारतीय सेना की तरकश में एक नया तीर आ रहा है और इसका नाम है आर्चर नेक्स्ट जेनरेशन। शार्ट में इसे आर्चर एनजी कहा जा रहा है। वैसे तो भारत में स्वदेशी तौर पर कई सारे ड्रोन डेवलप किए जा रहे हैं और इनमें से ज़्यादातर एडवांस स्टेज में हैं, जैसे कि रुस्तम वन, रुस्तम टू, तापस और घातक U C A V. Archer N G एक आर्म्ड ड्रोन है जिसे स्वदेशी तौर पर भारत में ही डिजाइन और डेवलप किया गया है। ऐसा माना जा रहा है कि रुस्तम वन ड्रोन को ही आर्म कर दिया गया है और कुछ मॉडिफिकेशन के साथ इसे नया नाम दिया गया है। सबसे ज़्यादा खुशी की बात तो यह है कि आर्चर एनजी की फर्स्ट फ्लाइट इसी साल जून जुलाई के महीने में शेड्यूल्ड है। ये ड्रोन तीन सौ किलोग्राम तक का वेपन अपने साथ कैरी कर सकता है और इसमें दो तरह के स्वदेशी मिसाइल इंटीग्रेट किए जा सकते हैं। पहला है स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन और दूसरा है anti tank guided missile. Archer N G बाईस हज़ार फीट की ऊंचाई पर बारह घंटे लगातार उड़ सकता है और एक बार में दो सौ बीस किलोमीटर ट्रैवल कर सकता है। ये ऑटो टेक ऑफ और लैंड करने में सक्षम है। भारत आर्म्ड ड्रोन्स के मामले में अपने राइवल चीन और तुर्की से पीछे हो चुका है। तुर्की का बैरक्टर ड्रोन रूस यूक्रेन युद्ध में अपनी क्षमता साबित कर चुका है और इसे खरीदने के लिए कई देश लाइन में लगे हैं। तो वहीं चीन ने भी अपने आर्म्ड ड्रोन्स की एक पूरी लाइनअप तैयार कर ली है और बड़ी संख्या में एक्सपोर्ट भी कर रहा है। मॉडर्न वॉरफेयर में आर्म्ड ड्रोन्स की बढ़ती भूमिका के बीच भारत देर से ही सही लेकिन अब तेजी से अपने कदम बढ़ा रहा है और आर्चर एनजी की सक्सेसफुल फ्लाइट भारत के लिए एक बड़ी अचीवमेंट होने वाली है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही दोस्तों के साथ शेयर भी करें।